तेवारों के मौसम की सुरुवात हो चुकी है वहीं अब जल्द ही इस तेवार के मौसम में दिपावली का भी आगास होने वाला है बता दे कि रोश्नी का तेवार दिपावली इस वर्ष 24 ओक्टूबर 2022 दिन सोमवार को मनाया जा रहा है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस बार दिपावली पर खास संयोग बनने चाड़ा है जिसकी वजह से कई रासी की किश्मत चमकने वाली है अगर हम पांचान के अनुसार देखे तो दिपावली 24 ओक्टूबर को है और उसके बाद 26 ओक्टूबर को बुथ तुला राशी में गोचर करेंगे जो की कुछ राशीयों के लिए बेहत सुपशावित होने वाला है इसे तरह दिपावली के बाद बुद्ध का गोचर और राशी वालों पर माललक्षमी की क्रिपा बरसाएगा और जातकों को खूब धन का लाब होने वाला है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि किस राशी को इस बार दिपावली पर सबसे जादा लाब मिलने वाला है सबसे पहले हम बात करते हैं मिथुन राशी की मिथुनराशी वालों के लिए दिपावली के दो दिन बाद तुलाराशी में बुध का गोचर सुब शाबित होने वाला है मिथुनराशी के लोगों का किस्मत उनका साथ देने वाली है इनकी दोड़ा किये गए वैपार या नौकरी में भी सुब फल मिलेगा इसके साथ ही इनके वर्क प्लेस से जुरी कुछ अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है मिथुनराशी वाले लोगों का आई भी बढ़ेगा और उनकी वे सारी समस्याएं खत्म होंगी जो उनके जीवन में काफी लंबे समय से चलता आ रहा है इन्हें अचानक कहीं से धन लाप की प्राप्ती हो सकती है और साथ ही इनकी सारी परिशानियां भी खत्म होने वाली है करक राशी दिपाबली के बाद करक राशी वालों को लाप मिलने वाला है जीवन साथी के साथ ये अच्छा समय व्यतीत करेंगे इन्हें धन का भी लाब होगा और वे सारे काम पूरे होंगे जो धन की वज़ा से पूरे नहीं हो पा रहे थे प्रते काडियों में इन्हें सफलता मिलेगी सिहरासी बदगोचर से सिहरासी वाले लोगों को धन की प्राप्ती होगी और इसके साथ ही उन्हें उनके परिवार से भी पूरे सहीयों की प्राप्ती होगी इन्हें किसी स्थान से नौकरी के भी ओफर दिये जा सकते हैं उन्हें कहीं से अचारक धन की भी प्राप्ती हो सकती है इसके साथ ही उन्हें उनके सबी आर्थिक समस्याओं से छुटकाड़ा मिलेगा कामकाज में सफलता मिलेगी और वैपार में भी लाब होगा इन्हें भागे का पूरा साथ मिलेगा व्रिश्चिक रासी बुद्गोचर ब्रिश्चिक रासी वाले लोगों की आए में वृधी करेगा इन लोगों की सैलरी भी भरसकती है वहीं वैसे लोग जो वैपारी हैं उनके मुनाफे में भी वृधी होगी खास्तोर वैसे लोग जो अपना काम विदेश से करते हैं उन्हें और भी अधिक प्रभापति होगी जो काफी समय से रुके थे धनुराश्य वाले लोगों की आये में वृधी होगी और इनने अनिक पड़िवार से जुरे कोई सब्समाचार मिल सकेगा मकडर रासी बुद्गोचर से मकराशी वाले लोग करियर में लाब मिलेगा इसके साथ ही उन्हें उनकी नौकरी में भी प्रमोशन मिलेगा और साथ ही उनकी सालरी को भी बढ़ाया जा सकता है मकराशी वाले लोगों को नई नौकरी के ओफर भी मिल सकते हैं इनकी merit life अच्छी रहेगी, इनके मान सम्मान में वृधी होगी और जीवन सुख में रहेगा इसलेक में दी गई जानकारी, सामगरी, गन्ना की प्रामनिक्ता या विश्वसनियता की गारेंटी नहीं है सुखना के विवन माध्यमों, जोतीशियों, पंचांग, प्रवचनों, धार्मिक मानेताओं, धर्मग्रंथों से संकलित करके यह सुखना आप तक प्रेशित की गई है हमारा उदेश से सिर्फ सूचना पहुचाना है, पाठक या उप्योग करता है, इसे सिर्फ सूचना समझ करी रहे, इसके अतरिक्त इसके किसी भी तरह से उप्योग की जिम्मेदारी, स्वेम उप्योग करता या पाठक की ही होगी आज के लिए इतना ही धन्यवाद